Hello everyone, welcome back to my channel that is Biology Achievers. My name is Simmi Singh. I hope कि आप सब लोग अच्छे होंगे, अच्छे से एग्जाम्स की प्रिपरेशन चल रही होगी। आज का जो हमारा टॉपिक है उसमें हम pineal gland and then thyroid gland के बारे में डिटेल में डिस्कशन करने वाले हैं। जस्ट प्रीवियस वीडियो की अगर मैं बात करूँ तो वहाँ पर हमने पिट्यूटरी ग्लैंड के बारे में पढ़ा है, पूरा अच्छे से डिस्कस किया है, क्योंकि उसमें बहुत सारे हॉर्मोन्स के नाम जो हैं वो अच्छे खासे हैं और उनका फंक्शन क्या है वो चीज़ भी है। तो वो टॉपिक जो है वो थोड़ा सा ट्रिकी हो जाता है, तो उसकी सहूलियत के लिए मैंने वीडियो के एंड में शॉर्ट फॉर्म में उस पर्टिकुलर टॉपिक का जो है वो बहुत ही कंसाइज वे में नोट्स जो है वो अवेलेबल कराया हुआ है। सो मेक श्योर कि वो वीडियो पहले स्टार्टिंग से ज़रूर देखें, because ऐसा ना हो कि शॉर्ट नोट जो है उस पर हम डायरेक्ट पहुंच जाएं। अगर कॉन्सेप्ट आपका पहले से क्लियर है तो वो शॉर्ट नोट जो है वो बहुत हेल्पफुल रहेंगे, स्पेशली जब एग्ज़ाम टाइम बहुत ज़्यादा नज़दीक होता है तो रिवाइज़ करने की कंडीशन में जब हम होते हैं तो उस टाइम पे वो बहुत हेल्पफुल रहेंगे। अगर यदि, अ, जो पिट्यूटरी ग्लैंड का कॉन्सेप्ट है वो नहीं क्लियर है, पढ़ा हुआ नहीं है पहले से, तो पहले वीडियो को ज़रूर देखें और उसके बाद शॉर्ट नोट्स जो हैं उनको उसी सेम टाइम पर, अ, एक तरीके से रिवाइज़ करके देखें, जिससे कि कॉन्सेप्ट जो है वो बहुत अच्छे से क्लियर रहेगा। सो स्टार्ट करते हैं हम आज का टॉपिक Pineal Gland के बारे में। तो ये बहुत ही छोटा सा टॉपिक है Pineal Gland. Pineal gland की लोकेशन की अगर सबसे पहले बात की जाए तो जो फोर ब्रेन का डोर्सल पार्ट होता है, डोर्सल साइड जो होती है, that means कि जो फोर ब्रेन है हमारा उसका जो बैक साइड है वहाँ पर प्रेजेंट होती है Pineal Gland. अब ये एक Pineal Gland जो है वो सिर्फ और सिर्फ एक हार्मोन जो है उसको सिक्रीट करती है, जिसको हम मेलाटोनिन के नाम से जानते हैं। ठीक है, अब ये जो मेलाटोनिन है ये बहुत सारे फंक्शंस जो हैं उनको रेगुलेट करने में इम्पॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा होता है। तो सीधे-सीधे हम मेलाटोनिन जो है उसके फंक्शंस जो हैं उनको देख लेते हैं कि जो हमारी बॉडी की 24 आवर्स का जो रिदम होता है, जिसको हम डाई यूरिनल रिदम के नाम से जानते हैं, इसको ये मेंटेन करने में इम्पॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा होता है। एक तो ये फंक्शन हो गया। साथ ही साथ उसके बाद ये क्या है कि जो हमारा बॉडी का सोने और जगने की साइकिल है, that means sleep and wake cycle जो है उसको नॉर्मल कंडीशन में मेंटेन रखने में इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है। स्लीप एंड वेक साइकिल को मेंटेन करता है। उसके बाद हमारा जो बॉडी का टेम्परेचर है नॉर्मल बनाने में, उसको नॉर्मल रखने में इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। इन फंक्शंस के अलावा ये metabolism, pigmentation, menstrual cycle in case of females, एंड जो हमारी बॉडी का डिफेंस कैपेबिलिटी होती है उसको। सो, इतने सारे फंक्शंस जो हैं उनको इन्फ्लुएंस करने का, उनको रेगुलेट करने का, उनको स्टिमुलेट करने का, उनको मेंटेन करने का काम किसका होता है? मेलाटोनिन का होता है, जो कि सिक्रीट होता है pineal_gland से, और pineal_gland हमारे फोर ब्रेन के डोर्सल साइड में प्रेजेंट होती है। सो, ये जो पूरा का पूरा पैराग्राफ है इसमें हमसे यही सारी चीज़ें बातें की गई हैं। सो, इनको हम देख लेते हैं। Melatonin play a important role in the regulation of 24 hours rhythm of our body, जिसको हम डाईयूरिनल रिदम के नाम से जानते हैं। सो आई होप कि फर्स्ट इसका फंक्शन जो है वो क्लियर हो गया होगा। For example it helps in maintaining the normal rhythm of sleep and wake cycle, body temperature को मेंटेन करने में। In addition, melatonin also influence metabolism, pigmentation, menstrual cycle as well as our body defense capability. So इतने सारे के सारे फंक्शंस को स्टिमुलेट करने का, परफॉर्म कराने का काम किसका होता है? मेलाटोनिन का होता है। ये था सिर्फ इतना छोटा सा pineal_gland के बारे में। इसके बाद अब हम पढ़ते हैं और ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग थोड़ा सा, अ, थोड़ा सा बहुत थोड़ा सा बोल सकते हैं चीज़ों को याद रखने वाला टॉपिक, जिसको हम बोलते हैं thyroid_gland के नाम से। thyroid_gland की जो लोकेशन है उसको हम समझ लेते हैं कि जो हमारा रेस्पिरेटरी ट्रैक का पार्ट होता है जिसको हम ट्रैकिया विंड पाइप के नाम से जानते हैं, तो ट्रैकिया के दोनों साइड पर thyroid_gland जो है वो प्रेजेंट होती हैं दो लोब्स की फॉर्म में। सो thyroid_gland जो है is composed of two lobes which are located on either side of trachea. So thyroid_gland जो है वो दो लोब्स से मिलकर बना होता है जो कि ट्रैकिया के विंड पाइप के दोनों साइड में प्रेजेंट होती हैं। अब ये जो दोनों लोब्स हैं वो एक कनेक्टिव टिश्यू का फ्लैप होता है जिसको हम इस्थमस के नाम से जानते हैं, उसकी हेल्प से एक दूसरे के साथ कनेक्टेड होती हैं। So both the lobes are interconnected with a thin flap of connective tissue called isthmus. ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। उसके बाद बोला गया है कि thyroid_gland जो है, ठीक है, ये जो एक ये वाली लोब भी और ये वाली लोब भी, पूरा का पूरा जो thyroid_gland है वो फॉलिकल्स और स्ट्रोमल टिश्यूज जो है उससे मिलकर बना होता है। अब इसमें भी जो फॉलिकल्स हैं वो फॉलिक्यूलर सेल्स की बनी हुई होती हैं और यही फॉलिक्यूलर सेल्स जो हैं वो थायराइड हार्मोन को सिक्रीट करती हैं, सिंथेसाइज करती हैं, फॉर्म करती हैं। सो, ये जो फॉलिक्यूलर सेल्स हैं ये दो टाइप के थायराइड हार्मोन्स जो हैं उनको सिंथेसाइज करती हैं, फॉर्म करती हैं, जिसमें से एक हार्मोन जो है उसको हम टी फोर शॉर्ट में और दूसरे को टी थ्री के नाम से जानते हैं। फोर हमें पता है कि इसके लिए टेट्रा हम यूज़ करते हैं, थ्री के लिए हम ट्राई यूज़ करते हैं।
सो, सबसे पहले टी फोर जो है उसका नाम देख लेते हैं, टेट्रा आइडोथायरोनिन या फिर थायरोक्सिन के नाम से भी हम इसको जानते हैं। उसके बाद सेकंड जो हार्मोन है जिसको हम टी थ्री बोलते हैं, थ्री के लिए हम ट्राई यूज़ करते हैं। सो ट्राई आइडोथायरोनिन जो है टी थ्री के लिए नाम है। तो ये दोनों नाम जो हैं वो इम्पॉर्टेंट हो जाते हैं। सो अभी तक हमने thyroid_gland में क्या पढ़ा कि thyroid_gland दो लोब से मिलकर बनी होती है जो कि ट्रैकिया विंड पाइप के दोनों साइड में प्रेजेंट होती है। अब ये जो लोब्स हैं वो एक दूसरे के साथ इस्थमस के थ्रू कनेक्टेड होती हैं। thyroid_gland जो है वो फॉलिकल और स्ट्रोमल टिश्यू का बना होता है। फॉलिकल्स जो हैं वो स्पेसिफिकली फॉलिकुलर सेल्स की बनी होती हैं। यही फॉलिकुलर सेल्स जो हैं वो दो थायराइड हार्मोन्स को सिंथेसाइज करती हैं, बनाती हैं, जिसमें से एक है टी फोर, एक है टी थ्री। इनके फुल फॉर्म क्या है ये चीज़ ऑलरेडी हम देख चुके हैं। अब ये इसका जो नाम है टेट्रा आइडो, ये जो टर्म है आइडो, ये स्पेसिफिकली आयोडीन के लिए यूज़ किया गया है। सो आगे के प्रोसेस में हमसे यही बताया गया है कि जो हमारी बॉडी है उसमें जो आयोडीन का अमाउंट है वो एक बैलेंस फॉर्म में होना चाहिए, ना ही आयोडीन की डेफिशिएंसी हो, ना ही बहुत ज़्यादा आयोडीन जो है वो हमारी बॉडी में प्रेजेंट हो। तो आयोडीन जो है वो थायराइड हार्मोन के सिंथेसिस के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा होता है। सो इसीलिए बोला जाता है कि थायराइड हार्मोन का जो अमाउंट है, कंसंट्रेशन है हमारी बॉडी में अच्छी से रहे, ना ही उसकी डेफिशिएंसी हो, ना ही उसका एक्सेस में सिक्रीशन हो। तो इसके लिए क्या मेंटेन रखना है हमें अपनी बॉडी में, आयोडीन का amount. So iodine is essential for the normal rate of hormone synthesis in the thyroid. Thyroid से जो हार्मोन्स की सिंथेसिस है उसके लिए आयोडीन जो है वो एक एसेंशियल न्यूट्रिएंट की फॉर्म में होना चाहिए। अब कंडीशंस जो हैं वो बताई गई हैं कि अगर यदि हमारे डाइट में, हमारी बॉडी में आयोडीन की डेफिशिएंसी हो जाती है तो उसकी वजह से हमें क्या प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। So deficiency of iodine in our diet, अगर यदि हमारे खान पान में आयोडीन की कमी हो जाती है तो इसकी वजह से हाइपोथायरॉयडिज्म जो है इस कंडीशन से वो पर्टिकुलर इंडिविजुअल सफ़र कर रहा होता है, जिसको हम हाइपोथायरॉयडिज्म के नाम से जानते हैं। अब ये जो हाइपोथायरॉयडिज्म है इसमें क्या होता है कि जो हमारे thyroid_gland है उनका इनलार्जमेंट हो जाता है, जिसको हम गोइटर के नाम से जानते हैं। ठीक है, अ, बहुत सारे, अ, स्पेसिफिकली नेचुरल तो नहीं देखा, इवन मैंने भी नहीं देखा आज तक किसी भी इस तरीके से इंसान को, लेकिन बुक वगैरह में या फिर इंटरनेट पर हमने देखा है कि कोई भी एक इंडिविजुअल है जिसका जो गला है वो बहुत ही ज़्यादा स्वेल सा इनलार्ज वे में हमें दिखता है, जिसको हम गोइटर घेंघा रोग के नाम से जानते हैं। तो ये किस वजह से होता है, जब हमारी डाइट में आयोडीन की डेफिशिएंसी हो जाती है, उस डेफिशिएंसी की वजह से हमारे जो thyroid gland हैं उनका एनलार्जमेंट हो जाता है, जो कि हमें बहुत ही उभरा हुआ सा दिखता है हमारा जो नेक वाला रीजन है, जिसको हम गोइटर के नाम से जानते हैं। सो आयोडीन की डेफिशिएंसी से ये पर्टिकुलर डिजीज़ जो है, ये पर्टिकुलर कंडीशन से उस वो पर्टिकुलर इंडिविजुअल सफ़र कर रहा होता है। उसके बाद बोला गया है कि हाइपो थायरॉयडिज्म ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, अगर यदि कोई फीमेल प्रेग्नेंट है, ठीक है, प्रेगनेंसी का टाइम है, उसका गेस्टेशन पीरियड चल रहा है और उसमें आयोडीन की डेफिशिएंसी हो जाती है, तो उसकी वजह से क्या होगा, causes defective development and maturation of the growing baby, ठीक है। तो जो उसके फीटस में, ठीक है, ग्रो कर रहा है बेबी, जो उसका फीटस है, बेबी जो ग्रो कर रहा है उसके अंदर, तो उसका जो डेवलपमेंट है, उसका जो मैचुरेशन है, वो क्या होगा, वो डिफेक्टेड हो जाएगा, अच्छे से ग्रो नहीं कर पाएगा। जब ग्रो नहीं पर कर पाएगा तो मे भी हो सकता है कि उसका जो होने वाला बच्चा है वो स्टंटेड ग्रोथ का हो, जिसको हम क्रेटिनिज्म के नाम से जानते हैं कि वो बौना भी हो सकता है, उसमें मेंटल रिटार्डेशन जैसी कंडीशन भी देखने को मिल सकती है। Low intelligence quotient, that means कि उसकी इंटेलिजेंस पावर जो है वो लो हो, या फिर एबनॉर्मल स्किन हो, डीफ म्यूटिज्म हो, या फिर वो बहरा भी हो सकता है। तो इस तरीके की बहुत सारी कंडीशंस जो हैं वो उसके बेबी में देखने को मिल सकती हैं अगर एक प्रेग्नेंट फीमेल में आयोडीन की कमी हो जाती है तो। इन एडल्ट वुमेन, ये तो ऊपर वाला केस था स्पेसिफिकली प्रेग्नेंट वुमेन के केस में। अगर यदि एक एडल्ट बट वो प्रेग्नेंट नहीं है, वुमेन की बात की जाए तो उसमें अगर यदि क्या कहते हैं आयोडीन की कमी हो जाती है तो उसका जो मेंस्ट्रुअल साइकिल है, ठीक है, वो इर्रेगुलर हो सकता है। इसकी वजह से hypothyroidism may cause menstrual cycle to be to become irregular. So iodine की कमी से एक एडल्ट वुमेन जो है उसका मेंस्ट्रुअल साइकिल इर्रेगुलर हो सकता है। सो, ये सारी की सारी कंडीशन देखने को मिलती हैं जब आयोडीन की डेफिशिएंसी हो जाती है तो, ठीक है। आगे हमसे बात की गई है due to cancer of thyroid gland. अगर यदि thyroid gland का कैंसर हो जाता है या फिर thyroid gland जो है उसमें नोड्यूल्स का डेवलपमेंट, नोड्यूल्स का फॉर्मेशन हो जाता है, तो उसकी वजह से क्या होगा कि जो रेट है सिंथेसिस एंड सिक्रीशन का, थायराइड हार्मोन्स के सिंथेसिस एंड सिक्रीशन का, वो क्या होगा, वो इंक्रीज हो जाएगा, एबनॉर्मली हाई लेवल हो जाएगा। कहने का मतलब ये हो गया कि अगर यदि कोई इंडिविजुअल है, ठीक है, उसके अंदर जो थायराइड ग्लैंड्स हैं वहाँ पर कैंसर हो गया या फिर उसमें नोड्यूल्स का फॉर्मेशन हो गया, तो उसकी वजह से उसके जो thyroid glands हैं वो बहुत अच्छा खासा अमाउंट में थायराइड हार्मोन्स जो हैं उसको सिक्रीट करेंगे, उसको सिंथेसाइज करेंगे। तो इस तरीके की जो कंडीशन अगर होगी तो उसको हम हाइपरथायरॉयडिज्म के नाम से जानते हैं। और अगर यदि इस तरीके की कंडीशन हो जाती है तो इससे क्या होता है कि ये बॉडी की जो फिजियोलॉजी है उसको बहुत तरीके से एडवर्सली अफेक्ट करते हैं। ठीक है, सो दो केस यहाँ पर हमने समझे। शॉर्ट में अगर हम कोशिश करें इसको समझने की तो सबसे पहले हमने देखा thyroid_gland जो है दो लोब से बन मिलकर बना होता है, ट्रैकिया के दोनों साइड में प्रेजेंट होता है। इस्थमस एक कनेक्टिव टिश्यू के फ्लैप से ये दोनों लोब्स कनेक्टेड होती हैं और thyroid_gland जो है वो फॉलिकल्स और स्ट्रोमल टिश्यू का बना होता है। फॉलिकल्स जो हैं वो भी स्पेसिफिकली फॉलिकुलर सेल्स के बने होते हैं जो कि T three and T four नाम के थायराइड हार्मोन को सिक्रीट करते हैं। ठीक है, उसके बाद बोला गया है कि जो थायराइड हार्मोन का सिक्रीशन है, जो सिंथेसिस है, उसके लिए आयोडीन जो है वो बहुत ही ज़्यादा एसेंशियल रोल प्ले कर रहा होता है। अगर यदि हमारे डाइट में आयोडीन की डेफिशिएंसी हो जाती है तो उसकी वजह से हाइपोथायरॉयडिज्म होता है। और अगर यदि हमारी बॉडी में बहुत एक्सेस में थायराइड हार्मोन का सिक्रीशन हो रहा है तो उस कंडीशन को हम हाइपरथायरॉयडिज्म के नाम से जानते हैं। सो हाइपो एंड हाइपर जो टर्म है इन दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है। ये था thyroid_gland के बारे में। इसके बाद अब ये क्या है, ये हमारे पास स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन है thyroid_gland का। सो सबसे फर्स्ट ए वाली जो इमेज है ये क्या है, डोर्सल व्यू है, डोर्सल साइड है। That means कि ट्रैकिया के पीछे की साइड में ये ट्रैकिया है और ये thyroid_gland है। ठीक है, तो ये डोर्सल साइड है। उसके बाद वेंट्रल साइड जो thyroid_gland का आगे का जो पार्ट है ये कुछ इस तरीके से होता है। सो ये था diagrammatic representation of thyroid gland. उसके बाद thyroid_gland जो है उसके बारे में कुछ कुछ और इसके फंक्शंस के बारे में बताया गया है कि थायराइड हार्मोन्स जो हैं वो इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं बेसल मेटाबॉलिक रेट जो है उसको मेंटेन करने में। तो जो बॉडी का मेटाबॉलिक रेट है उसको मेंटेन करने में, रेगुलेट करने में इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं। साथ ही साथ जो हमारे बॉडी में रेड ब्लड सेल्स का फॉर्मेशन है उस प्रोसेस को भी ये सपोर्ट करते हैं। उसके अलावा क्या कहते हैं, थायराइड हार्मोन्स जो हैं वो कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन्स और फैट, इनका जो मेटाबॉलिज्म है उसको कंट्रोल करने का काम करते हैं। So thyroid hormones control the metabolism of carbohydrates, proteins and fats. Maintenance of water and electrolyte balance is also influenced by thyroid hormone.
जो हमारी बॉडी में वाटर और इलेक्ट्रोलाइट का बैलेंस है उसको मेंटेन करने में भी थायराइड हार्मोन जो है वो इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। इसके अलावा यहाँ से ये जो लाइन है, ये जो पर्टिकुलर सेगमेंट है जो बहुत बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, पूछा भी जा सकता है कि जो thyroid_gland है वो दो टाइप के थायराइड हार्मोन को तो सिंथेसाइज करती हैं टी थ्री टी फोर को, उसके साथ साथ ये एक प्रोटीन हार्मोन जो है उसको सिक्रीट करती हैं। उस प्रोटीन हार्मोन का क्या नाम है? उस प्रोटीन हार्मोन को हम थायरोकैल्सिटोनिन के नाम से जानते हैं, जिसको हम शॉर्ट में सी टी सी के नाम से जानते हैं। ये जो थायरोकैल्सिटोनिन है ये क्या करता है, रेगुलेट करता है ब्लड कैल्शियम लेवल जो है उसको। सो ये थे थायराइड हार्मोन के फंक्शंस। अगर यदि हम थायराइड हार्मोन के फंक्शंस की बात करें तो ये क्या करते हैं, मेटाबॉलिक रेट जो है उसको मेंटेन करते हैं, ये हो गया। उसके बाद ये क्या है, मेंटेन कर रहे हैं हमारे रेड ब्लड सेल्स का जो फॉर्मेशन है उसमें भी, एंड कंट्रोल करते हैं किसका मेटाबॉलिज्म, कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स एंड फैट्स। ये जो है कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन्स एंड फैट्स, इनका जो मेटाबॉलिज्म है उसको कंट्रोल करने का काम करते हैं। साथ ही साथ मेंटेन करते हैं, क्या मेंटेन करते हैं, वाटर एंड इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस जो है बॉडी का उसको। ये सारे के सारे फंक्शंस जो हैं वो थायराइड हार्मोन परफॉर्म कर रहे होते हैं। उसके अलावा thyroid_gland जो है वो thyroid_gland जो है दो हार्मोन्स को तो सिक्रीट करती है, साथ ही साथ प्रोटीन हार्मोन जो है जिसको हम थायरोकैल्सिटोनिन सी टी सी के नाम से जानते हैं, इसको भी सिक्रीट करती है। इसका क्या काम होता है, ये ब्लड कैल्शियम लेवल जो है, दैट मीन्स कि जो हमारे ब्लड में कैल्शियम का लेवल है उसको रेगुलेट करने का काम करता है। सो इस तरीके से pineal_gland और thyroid_gland जो है वो हो जाता है हमारा कंप्लीट। आई होप कि ये पर्टिकुलर सेक्शन भी उतना ही अच्छे से समझ में आया होगा जितना प्रीवियस वीडियोस जो है पसंद किए हैं। एंड वन मोर टाइम मेरी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें। एंड कोई भी पर्टिकुलर टॉपिक पर, किसी भी पर्टिकुलर, अ, पॉइंट पर कोई भी कंफ्यूजन रहता है तो प्लीज़ कमेंट सेशन में ज़रूर कमेंट करें। एंड अपनी हेल्थ का भी बहुत अच्छे से ध्यान रखें। Thank you so much for watching.